पिछले हफ़ते जहां एक नया खिलाडी जेल में शामिल हुआ तो वही उसके बदले में इस हफ़ते हुआ डबल अविक्षिन सिधार के साथ साथ बबीता भी हुई शो से बाहर लेकिन हर बार की तरह इस बार भी एक कैदी ने अपनी जगर शो में बनाए रखने के लिए किया एक ऐसे रास का खुलासा जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे तो एक तरह वीकेंड के दोरान कंगना ने किया द कश्मीर फाइल्स का जिक्र जिसे सुनकर मुनवर का चेहरा उतर गया सीरिल का तड़का में आपता स्वागत है मैं हुनुपुर जोहरी और आप देख रहे हैं HCN News शरिवार के एपिसोड में हमने देखा कि कम वोट होने के कारण सिधार शर्मा जेल से बाहर हो गए तो वही रविवार के एपिसोड में डबल एविक्षन बबीता फोगाट को अपना सफर यहीं खतम करना पड़ा कंगना के बैड आस जेल में कभी भी कुछ भी हो सकता है बबीता के अविक्षन की खबर सुनकर सभी कैदी काफी भावुक होते नजर आए और क्यों न हो बबीता ने शोओ में स्ट्राटजी तो नहीं बनाई मगर अच्छे रिष्टे जरूर बना लिये थे तो वहीं हर हफते एक कैदी को कंगना की तरफ से शोओ में आगे बढ़ने का एक मौका मिलता है लेकिन उसके बदले में एक शर्ट सामने रखी जाती है जिसके मुताबिक हर उस कैदी को अपने एक ऐसे राज का दर्शकों के आगे खुलासा करना पड़ता है जिसके बारे में पहले कभी किसी को न पता हो और इस हफते निशा रावल को करना पड़ा इसका सामना निशा ने अपने निजी जीवन से जुड़ा एक ऐसा राज बताया जिसमें उन्होंने कहा कि वो शादी शुदा होने के बावजूद भी एक गैर आदमी को किस कर चुकी है डरसल निशा ने बताया कि उनके एक्स हजबन के साथ उनकी शादी 2012 में हुई थी और उनकी शादी शुदा जिन्दगी कुछ खास नहीं चल रही थी काफी लडाई और गाली गलोच का भी इस्तमाल किया जाता था उसी दोरान निशा काफी डिप्रेस चल रही थी वो अपनी किसी दोस की हल्दी में अपने एक पुराने दोस से मिली और अपने साथ हो रही उन परिशानियों के बारे में उनने बताया कुछ समय बाद वो उनसे इमोशनली काफी अटाच हो गई थी जिसकी वज़़ा से उन्होंने उनके साथ किस किया हाला कि इस बारे में अपने पती को बता दिया था जिसके बाद उन्होंने अपने उस दोस से सारे रिश्टे खतम कर दिये थे लिकिन उसके बाद उनके पती ने एक ऐसी गलती करी जिसके कारण उन्हें अलग होने का फैसला लेना पड़ा कंगना ने निशा के इस राज की कदर की और उन्हें शो में आगे बढ़ने का मौका दिया लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं कंगना ने शो के बाहर चल रही बातों का भी जिक्र किया उन्होंने सभी कैदियों को कहा किया क्या आप जानते हैं बाहर किस चीज का बोल बाला हो रहा है जिसे सुनकर पूनम ने पूछा चीज है तो कंगना ने जवाब दिया कि नई फिल्म दे कश्मीर फाइल्स काफी रंग ला रही है ये कश्मीरी पंडितों पर हुए अत्यचार से जुड़ी एतिहासिक फिल्म है जिसने बॉलिवूड के एतिहास में भी अपनी जगा बना ली है इस फिल्म ने बड़ी से बड़ी पिक्चर को मात दे दी है कंगना के फिल्म को लेकर चर्चा और बढ़ाई करने पर मुनवर फारुकी का चेहरा उतर सा गया था फिल्म को झाल